अब यहाँ पे हम thermodynamics का प्रीवियस ईयर JEE ADVANCE का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। यहाँ पे हम गैस को आई से ए, ए से एफ ले गए, ये हमारा पाथ वन हो गया। फिर आई से बी, बी से एफ ले गए, ये हमारा पाथ टू हो गया। अब यहाँ पे हमें अलग अलग इन्फॉर्मेशन दे रखी है। ए पे जो internal energy है वो हंड्रेड है, बी पे जो internal energy है वो दो सौ है, और ए से एफ जो हमने work डन कराया वो है दो सौ, और बाकी ये सब हमने दे रखा है यहाँ पे, ये सब वही दे रखा है। और टोटल heat जो हमने सप्लाई करी आई ए एफ से वो हमें दे रखी है फाइव हंड्रेड जूल, ठीक है। अब वो क्या पूछ रहे हैं, डी क्यू आई बी और डी क्यू बी एफ या क्यू आई बी या क्यू बी एफ मान लो कि कितनी heat लगी आई से बी जाने में और कितनी heat लगी बी से एफ जाने में, बी से एफ जाने में, वो हमें बतानी है। तो शुरू करते हैं। तो D Q I B first law of thermodynamics से निकालेंगे तो हमारे इसका फॉर्मूला कितना हो जाएगा, Q I B plus U I B. तो यू आई बी मतलब change in internal energy from I to B. अब यहाँ पे देखें अगर कि बी पे जो internal energy है वो टू हंड्रेड है और यहाँ पे हंड्रेड है, तो हंड्रेड का गैप आ गया। और ये हमें दे ही रखा है क्वेश्चन में कि भाई डब्ल्यू आई बी हमारे पास फिफ्टी है, तो ये फिफ्टी आ गया, तो हमारा कितना हो गया वन फिफ्टी। ये हमारा हो गया क्यू आई बी, मतलब जो हमें रेशियो निकालना है उसमें हमारे पास क्यू आई बी आ चुका है। अब है गया क्यू बी एफ। अब क्यू बी एफ के लिए फॉर्मूला क्या लगेगा, D U B F plus D W B F. अब डी यू बी एफ क्या है, change in internal energy from F to B, तो ये हो जाएगा U F minus U B, ठीक है। और यहाँ पे हमें यू बी की वैल्यू तो गिवन है टू हंड्रेड, बट यहाँ पे हमें भी किसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी, यू बी की, वो भी निकालते हैं। और डी डब्ल्यू बी दे रखा है हमें टेन, यहाँ पे गिवन था कि work डन हंड्रेड, सॉरी कितना गिवन है हंड्रेड, ठीक है। अब हमें हमने यू एफ की वैल्यू कैसे निकाली, क्योंकि internal energy की वैल्यू एफ पे तो गिवन है नहीं, वो हमने निकाली जब हम पूरे पाथ के अलॉन्ग लेके गए, I A F, I A F, ध्यान से देखते हैं। आई एफ क्या हो गया, work done from A to F, A to F, क्योंकि आई से ए तो work डन हुआ नहीं, क्योंकि वो तो आइसोकोरिक प्रोसेस है। अगर देखो ये आइसोकोरिक है तो work डन तो होगा नहीं, तो सिर्फ work डन यहाँ पे होने वाला है, तो टू हंड्रेड। अब आई से एफ गए तो internal energy का डिफरेंस निकालेंगे एफ और आई में, एफ और आई में, और आई हमें दे रखा है कितना है हंड्रेड, internal energy कितने हंड्रेड, तो हमारा यू एफ कितना आ गया फोर हंड्रेड, कितना आ गया फोर हंड्रेड, तो यू एफ फोर हंड्रेड आ गया, यू भी हमें गिवन था ही टू हंड्रेड, ठीक है, तो कितना आ गया हमारे पास थ्री हंड्रेड, तो हमारे पास क्यू बी एफ भी आ गया। तो अब रेशो ले लेते हैं, Q B, Q I B आ गया था वन फिफ्टी और ये थ्री हंड्रेड, तो क्यू बी एफ और क्यू आई बी का रेशो कितना आ गया टू, कितना आ गया भाई टू, तो this is your solution.